हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ veg cutlet recipe. बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का, तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए अदरक, ये मैंने कद्दूकस कर लिया है, एक गाजर कद्दूकस कर ली है और तीन से चार हरी मिर्च काट के रख ली हैं। और ये ली है मैंने दो शिमला मिर्च, इन्हें भी बारीक काट लिया है और एक प्याज काट ली है बारीक। ये इन्हें एक साइड रख देंगे हम। और इसके अलावा हमें लेना है bread, ये मैंने पाँच से छः छः पीसेस bread के लिए हैं। अब एक कढ़ाई में बिल्कुल थोड़ा सा वन टीस्पून जितना तेल डाल देना है और इसमें सबसे पहले मैंने अदरक और मिर्ची डाल दी है और इसे इस प्रकार से चलाते रहेंगे, हिलाते रहना है कढ़ाई में। और गैस की फ्लेम मैंने बिल्कुल कम रखी हुई है। और अब इसमें शिमला मिर्च मैंने मिला दिया है और एक एक करके सभी वेजिटेबल्स को इसमें मिला देना है। ये मैंने प्याज डाल दी इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें पकने देंगे। बिल्कुल कम ऑयल में बनाया है, इसलिए इन्हें कंटिन्यूसली बीच बीच में चलाते रहना पड़ेगा, हिलाते रहेंगे इस प्रकार से। और अब ये मैंने गाजर इसमें डाल दी है। अब इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। ये मैंने इसमें नमक डाल दिया, स्वाद के अनुसार नमक इसमें मिला देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये मैंने वन टीस्पून जितना सॉस, tomato sauce इसमें मिक्स कर दिया है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये मैंने वन टीस्पून chat masala इसमें मिला दिया है और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये लीजिए, ये मसाला तैयार हो गया है। अब इसे हम एक साइड रख लेंगे प्लेट में निकाल के। और अब लेनी है bread और इसके किनारे ही वाले हिस्से को इस प्रकार से चाकू से काट के अलग कर लेना है। तो ये देखिए, मैंने इनके किनारे वाले हिस्से को अलग कर दिया है इस प्रकार से। और अब ये जो किनारे का हिस्सा है इसे फेंकना नहीं है, इसे मैं एक इन्हें मिक्सर का जो जार होता है उसमें डाल के और पीस लेना है, इसका पाउडर बना लेना है और वो इसमें आगे काम आने वाला है। तो ये मैंने इसका पाउडर फॉर्म कर लिया इसे। अब इसे एक साइड रख दे रही हूँ अभी। और अब एक एक करके bread को लेना है और इसे चम्मच से इसके ऊपर पानी डाल के गीला कर लेंगे। और इसी प्रकार से दूसरे तरफ भी इसे पानी डाल के थोड़ा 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 पानी डालना है, नहीं तो वो बिल्कुल टूट जाएंगी bread, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे गीला कर लिया। और अब इसके ऊपर थोड़ा सा बेलन चला के इसे पतला कर लेंगे। इस प्रकार से मैंने दबा दिया। और अब ये bread लेके और इसके ऊपर जो स्टफिंग हमने तैयार की थी ये इसे रख देंगे बीच में और इसे इस प्रकार से मोड़ के फोल्ड कर लेना है। अगर ऐसे गोल बनाने में अगर bread टूटे तो इसमें आप थोड़ा सा पानी ऊपर से और लगा सकते हैं और बढ़िया से इस प्रकार से गोल बना के और उसे हल्का सा प्रेस कर देना है। ये देखिए, इस प्रकार से सभी bread के कटलेट बना के तैयार कर लेने हैं। इस प्रकार से इन्हें गोल राउंड देख, राउंड शेप बनाकर और कर लेना है और ये चूरा के ऊपर इस प्रकार से लपेट लेना है। ये जो bread का पाउडर बनाया था, bread के किनारे वाले हिस्से का, उसे इस प्रकार से सभी कटलेट के ऊपर चिपका लेंगे। और अब इन्हें ये मैंने पैन में डाल दिया है, थोड़ा सा तेल डाला है, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच, एक बड़ी चम्मच है। और इसे गरम करके और ये मैंने इसमें कटलेट डाल दिए हैं। गैस की फ्लेम कम ही रखनी है, बिल्कुल सिम पे करके मैं इन्हें बना रही हूँ और दोनों साइड गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें तल लेना है। तो ये देखिए, इस प्रकार से इन्हें तल लेंगे बिल्कुल कम ऑयल में। बहुत ही अच्छा नाश्ता बनके तैयार होता है। इसे जब भी नाश्ते का खाने का मन करे, नाश्ता करने का, आप इसे फटाफट बना के खा सकते हैं और सबको खिला भी सकते हैं। तो कैसी लगी ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं।